Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस स्पेशल लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे life cycle of silk worm. ये टॉपिक पढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो कि आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी ये टॉपिक पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए इसके बारे में। और ये टॉपिक मुझे लगता है कि एग्ज़ाम में कई बार आ चुका है। देन चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक, जो है life cycle of silk worm. देखिए, अगर आप, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले कर लीजिए और लाइक का बटन भी दबा दें अगर वीडियो पसंद आएगी तो। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने नोट्स तो बनाया होगा जूलॉजी का, उसमें लिखेंगे। मैं जूलॉजी का रेगुलर वीडियो तो अपलोड नहीं करती हूँ, लेकिन जो भी कर, कर रहे हैं वो इम्पोर्टेंट वीडियोस हैं। अगर वो आपने पढ़ा तो हो सकता है कि आप अच्छा मार्क्स गेन कर सकें, क्योंकि ये सब जो टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग लिखेंगे the silk worm is economically important insect of order Lepidoptera, represented complete holometabolous life cycle, important event of life cycle are as follows. तो इसमें ये कहा जा रहा है कि जो सिल्क वॉर्म होता है वो इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट इंसेक्ट होता है, जो कि लेपिडोप्टेरा जो ऑर्डर है उससे बिलोंग करता है, और इसकी लाइफ साइकिल होलोमेटाबोलस होती है। होलोमेटाबोलस का मतलब होता है कि जिसमें लार्वल स्टेज भी हो और प्यूपा स्टेज भी हो, और अगर ये पूरी जिसमें लार्वा और प्यूपा होते हैं उस तरह के लाइफ साइकिल को हम लोग कहते हैं होलोमेटाबोलस लाइफ साइकिल। ओके, देखिए ये टॉपिक किससे रिलेट करता है। ये बीएससी फाइनल ईयर का जूलॉजी का ये एक टॉपिक है, जूलॉजी के पेपर फर्स्ट का। पेपर फर्स्ट का नाम है अप्लाइड एंड इकोनॉमिक जूलॉजी। उसमें ये जो हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं उस पेपर फर्स्ट का टॉपिक है और जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके बाद अब हम लोग देखेंगे कि इसकी लाइफ साइकिल का डायग्राम देखेंगे। तो देखिए डायग्राम में क्या है कि एक फीमेल और एक मेल सिल्क वॉर्म है जिसमें कॉपुलेशन होता है, या हम लोग कह सकते हैं फर्टिलाइजेशन चाहे कहें चाहे कहें कॉपुलेशन होता है। और जो फीमेल होती है वो फर्टिलाइज्ड हो जाती है और फर्टिलाइज्ड फीमेल एग का प्रोडक्शन स्टार्ट कर देती है और फिर एग का प्रोडक्शन हुआ, उसके बाद कुछ टाइम के बाद फिर हैचिंग की प्रोसेस होगी। हैचिंग से लार्वा का प्रोडक्शन होगा, जिसको हम लोग कहेंगे जो silk वॉर्म का लार्वा होता है उसको हम लोग कहते हैं caterpillar, C A double T E R cater, P I double L E R caterpillar कहते हैं। उसके बाद फिर प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। प्यूपेशन में क्या होता है कि लार्वा लार्वा अपने चारों तरफ, प्यूपेशन में क्या होता है कि जो लार्वा होता है वो अपने चारों तरफ कुकून का निर्माण कर लेता है, एक प्रोटेक्टिव लेयर कह सकते हैं, उसका प्रोडक्शन करता है और उसी कुकून के अंदर प्यूपा का फॉर्मेशन, प्यूपा बनने लगता है, लार्वा से प्यूपा में कन्वर्जन होता है। अगर मान लीजिए पेपर में जैसे किसी ने पूछ लिया या वैसे ही कि जो कुकून होता है वो कब बनता है, तो कुकून ये लार्वल स्टेज में ही बनने लगता है, लार्वा ही बनाता है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई मान लो पूछ लिया कि कुकून कौन बनाता है, तो आप लोग कहेंगे कुकून कौन बनाता है, प्यूपा बनाता है कि लार्वा, तो आप लोग कहेंगे कि लार्वा, लार्वा बनाता है कुकून। Then उसके बाद क्या हुआ कि प्यूपेशन की प्रोसेस हुई, cocoon cut open to show pupa. तो देखिए उसके बाद ये जो प्यूपा बन गया, कुकून के अंदर प्यूपा बन गया, फिर उसके बाद ये इमर्ज इमरजेंस की प्रोसेस होगी या कह सकते हैं कि डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट। फिर प्यूपा से एडल्ट का निर्माण हो जाएगा, यानी एडल्ट का प्रोडक्शन होगा या एडल्ट बन जाएगा, मेल और फीमेल में से कोई भी। तो ये प्रोसेस बहुत इजी है, बहुत मतलब डायग्राम भी आप लोग अच्छे से बनाइएगा तो डायग्राम का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। Then उसके बाद अब हम लोग पढ़ेंगे एक एक करके, जैसे पहले एग पढ़ेंगे, फिर उसके बाद लार्वा पढ़ेंगे, फिर कुकून पढ़ेंगे, फिर प्यूपा, फिर इमरजेंस ऑफ एडल्ट या डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट पढ़ेंगे। उसके बाद आप लोग हेडिंग डालेंगे एग और उसमें लिखेंगे the egg of silkworm is white in colour. जो सिल्कवॉर्म का एग होता है वो सफ़ेद कलर का होता है। Lay in cluster on egg, जो एग वो प्रोड्यूस करती है फीमेल इंसेक्ट जो एग प्रोड्यूस करती है वो एक लीफ पर क्लस्टर में यानी झुंड में होते हैं। वो लीव्स किसकी हो सकती है, होस्ट, उसकी होस्ट प्लांट की होगी, ज़्यादातर नॉर्मली तो सहतूत की ही होती है। पैक्ड इन जिलेटिनस मास, जो अंडा होता है वो एक जिलेटिनस मास में पैक्ड होता है और ये 300 से 400, एक बार में 300 से 400 एग का प्रोडक्शन करती है। Round in shape and hatch in about 10 days, और जो एग होता है उस वो हैच करता है, हैचिंग होती है, हैचिंग की प्रोसेस लगभग 10 दिन में होती है। The white egg become darker Through past of time. जो सफ़ेद कलर का एग होता है वो टाइम बीतने के साथ साथ वो डार्कर कलर का हो जाता है और गाढ़े कलर का होता है। Egg are popularly called seed in sericulture practices. Sericulture practices में एग को हम लोग कहते हैं सीड। उसके बाद है, उसके बाद है in temperate region egg are usually diapause type. Temperate का मतलब होता है कि जहाँ बहुत ज़्यादा ठंडी होती है वहाँ पर एग जो होता है वो डिस्पोज टाइप का होता है। डिस्पोज मतलब होता है कि इनएक्टिव हो जाता है, यानी विंटर, विंटर के सीज़न का जो एग होता है वो डिस्पोज टाइप का होता है, इनएक्टिव होता है। और जबकि जो समर टाइम में एग होते हैं, एग का प्रोडक्शन होता है, वो नॉन डिस्पोज टाइप का होता है, यानी एक्टिव होता है वो। उसके बाद क्या है, उसके बाद है लार्वा। लार्वा पढ़ेंगे या कह सकते हैं लार्वा चाहे कहें, और लार्वी मतलब होता है प्लूरल। तो लार्वी में लिखेंगे the egg hatch out into larva या larvae which about five to seven M M in length. जो एग से हैच, हैच आउट यानी हैचिंग होती है जब, तो क्या होता है कि जो लार्वा निकलता है वो पाँच से सात मिलीमीटर होता है लंबाई में। वोरेसियस ईटर, वोरेसियस ईटर का मतलब होता है कि ऐसा लार्वा जो जन्म से ही खाना स्टार्ट कर देता है, यानी उसकी, उसका बर्थ जैसे हुआ वो तुरंत खाना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद है रफ होता है, ये लार्वी जो होता है वो रफ होता है, खुरदुरा होता है, रिंकल्ड मतलब होता है झुर्रीदार होता है, और इसमें बारह सेगमेंट होते हैं, ट्वेल्व सेगमेंटेड ग्री, फिर उसके बाद है greyish in colour, grey colour का होता है। मोल्ट फोर टाइम, इसमें चार टाइम मोल्टिंग होगी। एंड पॉपुलरली कॉल्ड कैटरपिलर। जो सिल्क वॉर्म का लार्वा होता है उसको हम लोग कहते हैं कैटरपिलर। Then उसके बाद है at the last time of moulting mandibular silk gland of larvae start spinning cocoon around their body. फिर उसके बाद फुल स्टॉप है। देखिए उसमें कहा जा रहा है कि at the last time of moulting, most moulting के लास्ट टाइम पर जो लार्वी का, सिल्क, लार्वी का जो मैंडिबुलर सिल्क ग्लैंड होता है वो कुकून का प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देता है, अपने बॉडी के चारों तरफ कुकून बनाने लगता है। तो देखिए इसमें भी बताया जा रहा है कि लार्वा ही बनाता है कुकून अपने चारों तरफ बॉडी के। फिर उसके बाद फुल स्टॉप, their body के बाद फुल स्टॉप रहेगा। एंड then रहेगा within cocoon completed four moulting and becomes pupa. जब कुक, जब, कुकून के अंदर जो लार्वा होता है वो जब चार मोल्टिंग कंप्लीट कर लेता है then उसके बाद प्यूपा का फॉर्मेशन होता है।
जैसे हम लोग कहते हैं कि मेटामॉर्फोसिस हो रहा है, वैसे इसमें ये कहा जाता है मोल्टिंग हो रहा है। मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है डेवलपमेंट हो रहा है, डेवलपमेंट मतलब होता है मोल्टिंग, वही हो, हो रहा है, इसमें सिर्फ मोल्टिंग वर्ड यूज होता है। Then उसके बाद अब हम लोग पढ़ेंगे कुकून के बारे में। अब देखिए लार्वा ने तो बना दिया कुकून, अब कुकून के अंदर होता है प्यूपा। Then cocoon आप लोग हेडिंग डालेंगे और उसमें लिखेंगे the puparium of silkworm is called cocoon which is white, cream और yellow in colour, comprises irregular thread of silk outwardly and regular thread inwardly. इसमें ये कहा जा रहा है कि सिल्कवॉर्म का जो प्यूपेरियम होता है उसी को हम लोग कहते हैं कुकून, जो सफ़ेद कलर, क्रीम कलर और येलो कलर का होता है। और उसके बाद इसमें कहा जा रहा है कि जो कुकून बाहर की तरफ होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं, यानी, अ, इरेगुलर होते हैं, रेगुलरली वो, अ, नहीं होते कि जैसे दस मीटर हुआ इकट्ठे, तो ये छोटे-छोटे सेगमेंट्स में होंगे, जैसे दो, दो सेंटीमीटर, तीन, ऐसे छोटे-छोटे सेगमेंट में। जबकि जो अंदर का कुकून इनवर्डली होगा, अंदर जो कुकून होंगे वो रेगुलर होंगे, मीन्स वो, अ, उनकी जो लेंथ होगी वो ज़्यादा बड़ी होंगी। फिर उसके बाद फुल स्टॉप है। Then उसके बाद है it provides vital layer of protection during vulnerable almo during vulnerable almost motionless pupal stage. Motionless pupal stage क्या होता है कि जो, अ, it provide यानी जो कुकून होता है वो प्रोवाइड करता है वाइटल लेयर ऑफ प्रोटेक्शन, एक प्रोटेक्शन की वाइटल लेयर प्रोवाइड करता है जो कि, अ, जब हार्मफुल कंडीशन आ जाती है, वल्नरेबल मीन्स होता है कोई, अ, हार्मफुल कंडीशन आ गई तो उससे उस प्यूपा को, उम, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा, इसलिए इस वाइटल लेयर का, अ, निर्माण करता है ये कुकून। उसके बाद है a cocoon may contain three hundred to nine hundred metre long silk thread. एक कुकून तीन सौ से नौ सौ मीटर लॉन्ग थ्रेड कंटेन करता है, यानी रख बनाता है या रहता है उसमें एक कुकून में। And two thousand to three thousand cocoon are required to obtain one pound silk. एक पाउंड सिल्क को प्राप्त करने के लिए हमें दो हज़ार से तीन हज़ार कुकून की रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद है at least seven millions pound of raw silk are produced every year in India. इसमें कहा जा रहा है कि कम से कम सत्तर मिलियन, सेवेंटी मिलियंस यानी सत्तर मिलियन पाउंड्स रॉ सिल्क का इंडिया में हर साल प्रोड्यूस होता है।
Requiring ten billion pounds of cocoon, यानी टेन बिलियन जो, अ, कुकून की आवश्यकता होती है पूरे, अ, कह सकते हैं कि पूरे, अ, यूनिवर्स में, उसमें से पूरी दुनिया में, उसमें से क्या होता है कि ए, सत्तर मिलियन हमारा इंडिया ही प्रोड्यूस करता है कुकून। उसके बाद हम लोग हेडिंग डालेंगे प्यूपा। प्यूपा में लिखेंगे the pupa of silkworm is spherical in shape, brownish in colour, enclosed within cocoon and popularly called chrysalis. जो प्यूपा होता है सिल्क वॉर्म का वो स्फेरिकल होता है, ब्राउनिश कलर का होता है और ये कुकून के अंदर क्लोज्ड होता है, बंद होता है और इसको हम लोग कहते हैं क्राइसैलिस प्यूपा को। ये आप लोग ज़रूर याद करिएगा कि, अ, प्यूपा को क्राइसैलिस कहते हैं और एग को हम लोग सीड कहते हैं और लार्वा को हम लोग कहते हैं कैटरपिलर। एंड then अब हम लोग पढ़ेंगे, चाहे आप लोग हेडिंग डालें डेवलपमेंट ऑफ एडल्ट, चाहे डालें एमरजेंस ऑफ एडल्ट। उसके बाद हेडिंग डालेंगे एमरजेंस ऑफ एडल्ट, उसमें लिखेंगे the pupa within cocoon undergoes metamorphosis and develop into miniature adult called imago. अगर मान लीजिए, अ, एक नंबर में आ ही गया इमैगो, what is इमैगो, तो आप लोग इतना लिख देंगे, that is enough. देखिए प्यूपा विद इन कुकून अंडरगोज, जो कुकून के अंदर प्यूपा होता है वो मेटामॉर्फोसिस करता है और एक मिनिएचर एडल्ट के रूप में डेवलप होता है जिसको हम लोग कहते हैं इमैगो। मिनिएचर मतलब होता है एक छोटा एडल्ट जिसको इमैगो कहेंगे। The imago secrete an alkaline solution, जो इमैगो होता है वो अल्कलाइन सोल्यूशन को अल्कलाइन सोल्यूशन को सिक्रीट करता है और उस सोल्यूशन में होता है प्रोटियोलाइटिक एंजाइम। जो ये एंजाइम क्या करती है कि जो कुकून होता है उसके, अ, सिल्क प्रोटीन को, कुकून के सिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट कर देती है, यानी उसको गला देती है और प्रोवाइड्स वे फॉर इमरजेंस, और एक रास्ता बनाती है इमरजेंस के लिए, यानी, अ, वहाँ से निकलने के लिए। एडल्ट वहाँ से निकलेगा कैसे, तो उसके लिए एक रास्ता बनाती है। नेक्स्ट हेडिंग रहेगी एडल्ट, उसमें लिखेंगे the female silk is larger and more active than male. जो फीमेल सिल्क होती है वो, अ, लार्जर इन साइज होती है और, अ, मेल की कंपैरिजन में एक्टिव भी होती है। Both are non feeding, short lived, दोनों मेल एंड फीमेल दोनों, अ, नॉन फीडिंग हो गए और शॉर्ट लिव्ड होंगे। ये दो से तीन दिन तक, अ, अलाइव रहते हैं या दो से दिन, तीन दिन तक जीवित रहते हैं। डिवोटेड फॉर कॉपुलेशन, ये कॉपुलेशन के लिए डिवोटेड होते हैं। And female start egg laying and egg usually creamish in colour.
और जो फीमेल होती है वो एग का प्रोडक्शन स्टार्ट कर देती है और जो एग होता है वो पहले तो वाइट कलर का होता है, then darker होने होने लगता है due to past of time. Then आपने क्या पढ़ा, पूरा जो कंप्लीट था लेक्चर वो इस पर डिपेंड करता है कि आपने जो पढ़ा वो आपको याद रहना चाहिए या आप, आपने समझा उस चीज़ को, आपको कितनी लैंग्वेज समझ में आई, ये लैंग्वेज ज़्यादा टफ तो नहीं थी। तो आपने पढ़ा कि life cycle of silk worm, ये तो पेपर में आना ही आना ही है, आपको सेक्शन बी में मिल जाएगा, ये नॉर्मली सेक्शन बी में ही आता है कि life cycle of silk worm describe करिए। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। And thank you so much for watching this video.